नमस्कार, आप live cities देख रहे हैं। मेरा नाम है प्रभात। देखिए, Lok Sabha Chunav 2024 को लेकर प्रथम चरण के मतदान हो चुके हैं। बिहार में भी प्रथम चरण में चार सीटों पे मतदान हुआ था। ऐसे में अब दूसरे चरण का मतदान का दौर शुरू होने वाला है। 26 तारीख को वोटिंग होगा। एक नाम सबसे ज्यादा चर्चा का विषय बना हुआ है, ओवैसी। वो ओवैसी जिन्हें भाजपा की बी टीम कही जाती है, लेकिन ओवैसी सीमांचल में अगले चार पांच दिन तक रुके हुए हैं और इससे नुकसान किसको हो रहा है? भाजपा को। ये सुन के आप चौंक जाएंगे। हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, इस पे हम पूरी तफसील से बातचीत करेंगे, क्योंकि ओवैसी ने arariya, किशन katihar और bhaglpur, जो सर मुस्लिम बहुल सीट है, वहां पे कैंडिडेट अपना नहीं उतारा है। अब इसके क्या मायने हैं, किसको नुकसान होगा, किसको लाभ होगा, पूरी डिटेल में हम बातचीत करेंगे। इसके लिए हमारे साथ बिहार के जाने माने पत्रकार, senior journalist Ravi Upadhyay sir मौजूद हैं। सर, आपका बहुत स्वागत है सर। सर, आप बताइए कि क्या वाकई ओवैसी भाजपा को हराना चाहते हैं? क्योंकि सर पंद्रह सीटों पे अपना कैंडिडेट उतारने वाले थे और सिर्फ चार सीट पे अपना कैंडिडेट उतारे हैं। सर, थोड़ा दर्शकों को समझाइए क्या है माजरा।
नहीं देखिए, अभी समय है, कैंडिडेट अभी इंडिया ब्लॉक में भी आप देखिएगा कि कांग्रेस का अभी तक अंतिम सूची जो छह सीटों का है वह पूरी तरह से फाइनल नहीं हुआ। ठीक है, औपचारिक ऐलान ऐसे अंदर खाने में हो गई है, तो वहां पर भी ओवैसी की पार्टी भी कहीं ना कहीं सोच रही होगी क्या करना है क्या नहीं। अभी तो चार सीट पर ही अभी दिया है, चार में दो जो है सो अल्पसंख्यक को और दो सामान्य वर्ग से, माने हिंदू समाज से दो को, दो को दिया है, तो चार अभी डिक्लेयर किया है, तो उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
हम्म।
अब रही बात कि क्या ओवैसी भी भाजपा को हराना चाहते हैं, भी भाजपा को हराने की बात ही नहीं है। ओवैसी तो, ओवैसी की पहचान क्या है, वह तो आरोप लगाते रहते हैं पक्ष विपक्ष वाले कि ओवैसी भाजपा की बी टीम है, लेकिन सच्चाई यही है कि ओवैसी से भारतीय जनता पार्टी का नीति सिद्धांत अलग है, ओवैसी की पार्टी का, का नीति सिद्धांत अलग है, दोनों का नीति सिद्धांत अलग अलग है।
हम्म।
तो ऐसे में ओवैसी भी भाजपा को हराना चाहते हैं, यह कोई समझ से परे की बात है। और निश्चित रूप से ओवैसी जो है वह भाजपा के खिलाफ उनका एजेंडा है, भाजपा के खिलाफ उनकी नीति, उनका सिद्धांत है। तो ऐसे में वह निश्चित रूप से, अब रहा सवाल कि आपका दूसरा सवाल कि arariya, katihar और bhaglpur में क्यों नहीं प्रत्याशी दिया, तो वहां पर जब उनको लड़ाका नहीं मिला, उनको पह-, मजबूत पहलवान नहीं मिला, तो फिर वो arariya, katihar, bhaglpur में वो पहल-, कैंडिडेट देने के, वो हारने के लिए या परास्त होने के लिए नहीं देंगे।
हम्म। हम्म।
अब आपका तीसरा सवाल होगा कि ऐसे में arariya, katihar, bhaglpur में राष्ट्रीय जनता दल को, महागठबंधन को मदद करते हुए नजर आ रहे हैं।
हम्म।
तो मदद देखिए, चुनाव में गिव एंड टेक होता रहता है, कभी किस पार्टी को, कभी इस पार्टी को, कभी उसको, कभी उसको, यह सब अंडर अंदर खाने में यह सब सब सेटिंग गेटिंग वो होते रहता है, इसमें कहीं कोई बात।
हम्म। सर मैं एक मिनट आपको रोकना चाहूंगा। सर आप कह रहे हैं कि इसलिए कैंडिडेट नहीं दिया कि arariya, बाग, katihar और bhaglpur में मजबूत पहलवान नहीं मिला। ये सब कोई जानता है कि 2020 के विधानसभा चुनाव में मजबूत पहलवान को ना देखकर ओवैसी के चेहरे पे वोट किया गया था। नहीं तो मोहम्मद इजहार जो कोचाधामन से विधायक थे, शाहनवाज जी, खैर वो तो तस्लीमुद्दीन साहब के बेटे थे, उनमें दम था। बाकी जो सारे कैंडिडेट थे सर, उन्हें तो कोई नहीं जानता था, वो तो ओवैसी के नाम पे जीते थे सर 2020 का चुनाव। क्योंकि सर सीमांचल और कोसी का इलाका जो है वहां पे मुस्लिम कैंडिडेट वोट इसीलिए दिए थे ना ओवैसी का चेहरा देख के सर 2020 में।
देखिए, एक बात समझ लीजिए, विधानसभा का चुनाव अलग होता है, लोकसभा का चुनाव अलग होता है।
हम्म। जी।
दोनों का जो इक्वेशन है, दोनों का गणित है, दोनों का केमिस्ट्री है, वो एकदम डिफरेंट होता है।
हम्म।
उसमें कहीं कोई विधानसभा से लोकसभा को नहीं जोड़िए, लोकसभा से विधानसभा को नहीं जोड़िए और विधानसभा से पंचायत के चुनाव को मत जोड़िए, वो तीनों चीज अलग अलग होता है।
हम्म।
इस बात को एकदम क्लियरिटी से समझिए और इस बात को कभी मत जोड़िए कि जो है सो वो दिए तो वो मजबूत। देखिए, मजबूत पहलवान का मतलब जो जिताऊ कैंडिडेट होगा उसी को पर कोई भी पार्टी, कोई भी शीर्ष नेतृत्व, कोई भी लीडरशिप उसी पर भरोसा, उसी पर।
हम्म। तो सर आप कहना चाहते हैं कि वैसी जो पंद्रह सीट पे अपने प्रत्याशी के नाम ऐलान किए हैं, उन्हें कोई प्रत्याशी नहीं मिल रहा है बिहार में?
पंद्रह सीट पर ऐलान कर दिए।
पंद्रह सीट पर बोले थे ना, घोषणा किए थे ना सर कि हम चुनाव लड़ेंगे लोकसभा 2024 का। उनके पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष अख्तरुल इमाम खुद ये बात बोले थे।
देखिए, नहीं ठीक है, वह बोले थे, उसका मतलब यह नहीं होता है कि बोल दिए तो वह अंतिम वाक्य हो गया, उसके बाद कोई वाक्य में देखिए, वह अलग विषय है कि बोले थे पंद्रह सीट पर, अभी उनको नहीं मिला, अभी समय है जिसे हम बता रहे हैं कि अभी इंडिया ब्लॉक में भी कांग्रेस के काटे में राष्ट्रीय पार्टी है, उसके देखिए उसके छह उम्मीदवार का अंतिम औपचारिक रूप से घोषणा नहीं हो सका है, तो यह तो अलग विषय है, उस पर कहाँ कोई डिस्कशन है कि जो है सो मैंने बोल दिए तो वो कोई राम वाक्य तो नहीं हो गया, लक्ष्मण रेखा नहीं हो गया।
हम्म। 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 चलिए सर एक और बात जी, एक और बात सर मैं आपसे जानना चाहूंगा। आप सर, आपने अभी अभी हाल में ही कहा है कि 2020 के जो चुनाव, लोकसभा और विधानसभा चुनाव को एक साथ नहीं जोड़ा जाता है। 2019 में चलते हैं, ठीक एक साल पहले अख्तरुल इमाम प्रदेश अध्यक्ष किशनगंज से चुनाव लड़ते हैं, तीसरे पायदान पर रहते हैं, दो लाख पंचानवे हजार वोट आता है, बहुत मामूली अंतर से तीनों में बहुत क्लोज फाइट होता है सर, ये सब कोई जानते हैं। ठीक एक साल पहले सर लोकसभा चुनाव में भी किसको चेहरा देख के वोट किया गया था?
नहीं नहीं, अख्तरुल ईमान के बारे में हम बता दें, अख्तरुल ईमान कोई पहली बार नहीं है कि ओवैसी की पार्टी में आकर के झंडा उठाए, तो वो उससे पहले भी उनका जनाधार वहां रहा है, ऐसे पहले भी वो रहे हैं, तो वो अख्तरुल ईमान का एक अलग पहचान है, एक अलग छवि है उस सीमांचल के इलाके में, और वो वो बोलने के लिए वो बहुत अच्छे वक्ता के रूप में उनकी पहचान है।
हम्म।
तो अख्तरुल ईमान का वो उससे किसी से जो माने कोई अगर यदि हम किसी से कंपेयर करें तो वह कंपेयर माने वो नहीं है।
हम्म।
अख्तरुल ईमान की एक अलग पहचान है।
हम्म।
अख्तरुल ईमान फायर ब्रांड नेता के रूप में जाने जाते हैं, जो बात बोलते हैं लोग उनको हजारों हजार लोग सुनते हैं अख्तरुल ईमान को।
जी।
तो वह अख्तरुल ईमान की देखिए ठीक है, वो ओवैसी की पार्टी, बैरिस्टर ओवैसी की पार्टी से AIMIM के वो प्रदेश अध्यक्ष हैं, वह एक अलग विषय है, लेकिन वह जिस संगठन में मजबूती के साथ वो संगठन को चला रहे हैं, वो बोल दिए तो उनको लड़ाका, उनको पहलवान नहीं मिलेगा तो वो कैसे उतारेंगे।
हम्म। हम्म।
और ठीक है, वहां पर अब जैसे arariya में शाहनवाज आलम लड़ रहे हैं,
हम्म।
अब
वहीं तस्लीमुद्दीन साहब के बेटे, सबसे छोटे बेटे।
हाँ हाँ, तो वहां वो लड़ रहे हैं।
हम्म। हम्म।
अब और अब katihar में देखिए तारिक अनवर लड़ रहे हैं, अजीत शर्मा लड़ रहे हैं।
bhaglpur से अजीत शर्मा। तो सर मैं यही जानने की कोशिश कर रहा था कि अगर katihar, अगर bhaglpur में अगर कोई मुस्लिम प्रत्याशी दिया जाता तो इससे किसको फायदा होता AIMIM की तरफ से,
नहीं नहीं, देखिए दिया जाता लिया जाता वह तो
या हिंदू प्रत्याशी ही देते तो इससे फायदा और नुकसान किसको होता?
देखिए प्रत्याशी अगर यदि देते तो निश्चित रूप से वहां पर जो उनका जो मूल आधार वोट है, जो इनके किसको डैमेज होता, आरजेडी को डैमेज होता, तो वो आरजेडी को डैमेज होता तो वह डैमेज करना नहीं चाह रहे थे कि वो, या फिर उनकी मंशा क्या है वो तो वही बता सकते हैं बेहतर, लेकिन वह कहीं ना कहीं उनके नहीं देने से आरजेडी का जो है सो एज मिलता हुआ दिखाई पड़ता है।
हाँ। हम्म। हम्म।
यह तो बात क्लियर कट है, उसमें कहां दिक्कत है।
हम्म।
और जहां जहां वो उन्होंने दिया है वो आरजेडी को ही वो डैमेज होगा।
एक तरीके से सर अगर किशनगंज की सीट छोड़ दिया जाए तो जहां भी अन्य तीन जैसे सीट है सर, कि शिवहर है, काराकाट है और दरभंगा है। दरभंगा से मोहम्मद कलाम को दिया गया, शिवहर से राणा रणजीत सिंह को दिया गया है। एक और सीट है सर काराकाट, जहां से प्रियंका चौधरी को दिया गया है सर टिकट। ठीक, दो हिंदू कैंडिडेट और दो मुस्लिम कैंडिडेट दिया गया। शिवहर पे बात कर लेते हैं सर। शिवहर पे राणा रणजीत सिंह को टिकट दिया गया। स्वर्ण स्वर्ण राजपूत से आते हैं, वहां पे एक प्रत्याशी है लवली आनंद जो राजपूत हैं, ठीक ठाक मुस्लिम जनाधार है। और उसके बाद सामने है रितु जायसवाल। थोड़ा इस पर डिटेल से बता दीजिए।
देखिए शिवहर में जैसे रितु जायसवाल आरजेडी के उम्मीदवार हैं, तो वहां पर राणा रणधीर सिंह यह परसेप्शन बनाने की जरूरत ही नहीं है, वहां पर वह निश्चित रूप से रितु जायसवाल ही वहां पर डैमेज होंगी वहां पर, इसमें एकदम क्लियर कट है वहां, उसमें कहां दिक्कत है।
हम्म। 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 हम्म।
वह जो वोट काटेंगे, वो वोट लेंगे, वह जो AIMIM के जो उम्मीदवार लेंगे वह किसका वोट लेंगे, ओवैसी का, मुस्लिम का वोट लेंगे, ओवैसी का वोट लेंगे, तो वह निश्चित रूप से वहां रितु जायसवाल को वहां पर जो है सो एज मिलता हुआ दिखाई पड़ेगा, मैं सॉरी मैं लवली आनंद को।
मुस्लिम। हम्म। हम्म। हम्म।
तो वह देखिए रितु जायसवाल कोई कोई बड़ा कोई जनाधार, बड़ी कोई बात दिखाई नहीं पड़ती। रितु जायसवाल को जिनके खिलाफ लड़ना है वह देखिए वह किस कद्दावर नेता है वहाँ वहाँ के, और तीन सौ पैंसठ दिन चौबीस घंटा उन लोगों लोगों के बीच में रहने वाले लोग हैं, जो लवली आनंद और उनके उनके जो पति श्री हैं वो, तो उनकी एक अलग पहचान है।
हम्म। हम्म।
तो वहां पर देखिए, वहां जो भी हो गए, राणा रणधीर जो है सो किसका वोट काटेंगे, वह रितु जायसवाल का वोट काटेंगे, उसमें कहाँ दिक्कत है, उसमें कहीं कोई दिक्कत नहीं है।
मुस्लिम है। जी।
तो वहां से शिवहर लोकसभा सीट पर विन विन के सिचुएशन में है लवली आनंद, वहां पर कोई दिक्कत नहीं है वहां।
जी। जी। सर एक और चीज मैं जानना चाहूंगा आपसे।
अब प्रियंका चौधरी जैसे हैं वह काराकाट में, काराकाट में वह जो है सो प्रियंका चौधरी किसका वोट काटेंगी, किसका वोट काटेंगे?
हाँ। हम्म। हम्म।
प्रियंका आरजेडी का वोट, सनो वो मल्लाह समाज से हैं तो वो निश्चित रूप से वो आरजेडी का वोट काटेंगी।
आरजेडी का।
तो वहां पर भी उपेंद्र कुशवाहा वहां पर जो एनडीए फोल्ड में है, वो राष्ट्रीय लोक मोर्चा के, तो वो उनको फायदा नजर आएगा, उसमें कहाँ दिक्कत है।
हम्म। बेनिफिट में। हम्म। सर हम बस ये चीज जानने वाले थे कि katihar, bhaglpur और arariya जो मुस्लिम ठीक ठाक डोमिनेंस है।
अब दरभंगा में भी देखिए कैंडिडेट है उनका मोहम्मद कलाम, तो वो जो है सो किसका वोट काटेगा, वो आरजेडी का वोट काटेगा।
हाँ। कलाम।
ललित यादव को वहां पर जो उम्मीदवार है उनको वहां पर जो है सो क्षति होगी, नुकसान होगा, होता हुआ दिखाई पड़ रहा है कि भारतीय जनता पार्टी को मदद कर रहे हैं, यही ना आपका।
तो सर इसीलिए इसीलिए मैं आपसे ये प्रश्न कर रहा था। नहीं सर, मेरी मदद थी कि क्या ये वाकई भाजपा को हराना चाहते हैं, क्योंकि ये पंद्रह सीटों पे चुनाव लड़ने वाले थे।
हाँ
सीट कौन कौन सी है? किशनगंज, arariya, katihar, bhaglpur, पूर्णिया, गया, बक्सर, मुजफ्फरपुर, उजियारपुर, काराकाट, गोपालगंज, शिवहर, पाटलिपुत्र, मधुबनी।
नहीं नहीं, वो उसमें समझने वाले, देखिए उसमें उसमें समझने वाली बात है कि अभी उनको जो शुरू में हम बताया कि वहां पर उनको पहलवान, उनको लड़ाका नहीं मिला, ये तो उस हिसाब से कोई तैयारी करेगा ना।
हम्म।
ऐसा नहीं ना है कि जिसको तिसको टिकट दे देगा और माने जाओ जाके तुम लड़ जाओ, मैदान में उतर जाओ, ऐसे नहीं होता है।
हम्म हम्म।
तो वो उनको लड़ाका मिलेगा, तो वो लड़ाका मिलने के बाद ही जो है सो वो कैंडिडेट का डिसाइड होगा कि कौन कैंडिडेट लड़ेगा, कौन मजबूत पहलवान है और कौन फाइट दे सकता है।
हम्म। हम्म।
तो ऐसे में ओवैसी कोई इस तरह के वो भी राजनीति करते हैं, ऐसा थोड़ी है।
हम्म।
तो तभी तो वह देखिए कि 2020 के चुनाव में जो सो पांच सीट जीत करके जाते, लेकिन वह वही हम बता रहे हैं कि विधानसभा का चुनाव अलग होता है, लोकसभा का चुनाव अलग होता है, दोनों दोनों में कहीं कोई मेल घाल मेल माने आप इसको मत करिए, दोनों अलग अलग विषय है, अलग अलग चीज है।
तेरह लड़े थे, पांच जीत गए। हम्म। तो फाइनली ये सर मान लिया जाए कि ओवैसी को बिहार में कैंडिडेट नहीं मिल रहा है।
नहीं, कैंडिडेट हो सकता है नहीं मिलता हो, ये ये कौन बड़ी बात है। अब हैदराबाद से चल के यहाँ रहे, अख्तरुल ईमान खुद अपने चुनाव में किशनगंज में लगे हुए हैं, तो वो उनको प्रदेश अध्यक्ष ऑब्वियस है वही है किशनगंज में, लेकिन अपने जब आदमी खुद चुनाव लड़ रहा है तो वो क्या करेंगे।
हम्म। हम्म।
ओवैसी कैंप कर रहे हैं, देख रहे हैं उनको, उनके उनकी अब बिहार में कैंप करना शुरू कर दिया ओवैसी। अब देखेंगे को उनको मजबूत पहलवान अगर यदि इन सब सीटों पर मिलेगा तो वो होगा जहां जहां।
हम्म। सर चुनाव bhaglpur में तो निकल गया।
अरे bhaglpur में निकल गया और सब जगह पर है ना, अभी तो मुजफ्फरपुर में होना है, तो उजियारपुर है का, में तो अब देखेंगे, काराकाट है, पाटलिपुत्र है, तो सब देखेंगे जहां उनको मजबूत पहलवान मिलेगा वो वहां पर वो उम्मीदवार देंगे, वहां उसमें कहाँ दिक्कत है।
हम्म। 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 चलिए सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए। अगर आप इस वीडियो को यूट्यूब पे देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप इस वीडियो को Facebook पेज पे देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।